हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, यदि आप इस चैनल पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। तो हम इस समय संविधान संविधान की क्लासेस चला रहे हैं, ठीक है। संविधान में 20-20 प्रश्न का मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो अपलोड हो चुकी है तीन पार्ट में, और इसका मैं लगभग 200 क्वेश्चन मतलब 10 पार्ट में लेके आऊँगा, ठीक है। तो आपको पर डे एक वीडियो आपको यहाँ से मिलती रहेगी और इसमें प्रैक्टिस करिए, और इसमें जो भी क्वेश्चन है वो सारे एग्ज़ाम में आए हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेट बनाया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रैक्टिस करिए और अपना देखिए कि आपका कितना क्वेश्चन 20 में कितने सही हो रहे हैं, ठीक है। और ये लगभग मैं दो क्वेश्चन का सेट दे रहा हूँ आपको, और ये आप पूरा कंठस्थ कर लीजिए, इसमें से एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटना चाहिए, क्योंकि इसमें से आपका छूटा तो फिर आपका मान के चले कि पढ़ाई बहुत अधूरी रह जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा, ये 200 क्वेश्चन बिल्कुल आप छोड़िएगा नहीं, ठीक है। तो आइए देखते हैं, और हमारा टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। हम टेलीग्राम चैनल, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आइए हम देखते हैं, तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की आयु में सेवानिवृत्त, किस आयु में सेवानिवृत्ति होते हैं? साठ वर्ष, बासठ वर्ष, चौंसठ वर्ष या पैंसठ वर्ष? बताइए क्या होगा इसका आंसर। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा पैंसठ वर्ष, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की आयु जो होती है, सेवानिवृत्ति आयु पैंसठ वर्ष होती है, ठीक है। भारतीय संविधान का अंतिम व्याख्याता और संविधान का अभिभावक है केंद्रीय मंत्रिमंडल, राष्ट्रपति, उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय। तो क्या होगा इसका आंसर बताइए, कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दीजिए। तो इसका आंसर जो होगा सर्वोच्च न्यायालय जो होता है वो क्या होता है, अंतिम व्याख्याता होता है। भारतीय संविधान का अंतिम व्याख्याता कौन होगा? वो सर्वोच्च न्यायालय जो कह देगा वही माना जाएगा। और संविधान का अभिभावक भी क्या है, वो सर्वोच्च न्यायालय ही है, ठीक है। भारत के उच्चतम न्यायालय की केंद्र और राज्यों के बीच विवाद का निपटारा करने की शक्ति किसके अंतर्गत आती है? मौलिक अधिकारिता, संवैधानिक अधिकारिता, परामर्शदात्री अधिकारिता या अपील अधिकारिता। तो कौन सी अधिकारिता के अंतर्गत आती है बताइए। तो इसमें होगा मौलिक अधिकारिता। मौलिक अधिकारिता के अंतर्गत जो होता है वो भारत के उच्चतम न्यायालय की केंद्र और राज्यों के बीच विवाद, यदि कोई विवाद है तो उसका निपटारा करने की शक्ति किसके अंतर्गत आती है? तो मौलिक अधिकारिता के अंतर्गत आती है, ठीक है।
उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए कम से कम कितने वर्ष की उच्च न्यायालय के अधिवक्ता के रूप में वकालत का अनुभव होना चाहिए? ये क्वेश्चन, ठीक है, पिछली बार यूपीएसआई में आया था, ठीक है। तो इसका क्या होगा आंसर बताइए। तो इसका होगा दस वर्ष, ठीक है, दस वर्ष तक वो वकालत कर चुका हो, ठीक है। किस केस में उच्चतम न्यायालय ने मृत्युदंड को दुर्लभ से दुर्लभतम मामले में देने का नियम निर्धारित किया? बच्चन सिंह बनाम पंजाब केस 1980, इंदिरा साहनी केस उन्नीस सौ बानवे, एस आर बम्बई बनाम भारत संघ केस उन्नीस सौ चौरानवे, शाह बानो केस उन्नीस सौ पचासी। तो यहाँ पे होगा जो बच्चन सिंह बनाम पंजाब केस 1980 में उच्चतम न्यायालय ने मृत्युदंड को दुर्लभ से दुर्लभतम मामले में देने का नियम निर्धारित किया, ठीक है। किस वैधानिक संस्था में अभी तक किसी महिला ने सर्वोच्च पद ग्रहण नहीं किया? उच्चतम न्यायालय, निर्वाचन आयोग, वित्त आयोग या उच्च न्यायालय? कहाँ पे बताइए। तो यहाँ जो होगा उच्चतम न्यायालय में कोई महिला अभी तक, ठीक है, सर्वोच्च पद ग्रहण नहीं कर पाई है, ठीक है। उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीशों के लिए कहाँ पर वकालत करने की मनाही है? उच्चतम न्यायालय के अलावा किसी अन्य न्यायालय में, भारत के किसी भी न्यायालय में, उच्च न्यायालय से नीचे किसी भी न्यायालय में, किसी भी फौजदारी अदालत में। तो क्या है, उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त, उच्चतम न्यायालय के यदि सेवानिवृत्त न्यायाधीश के लिए कहाँ पर वकालत करने की मनाही है कि वो वकालत नहीं कर सकता, तो कहाँ पे मनाही है ये बताना है आपको, ठीक है। तो यहाँ होगा भारत के किसी भी न्यायालय में। क्यों? क्योंकि सबसे बड़े भारत का न्यायालय कौन सा है? उच्चतम न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है। तो सर्वोच्च न्यायालय का यदि न्यायाधीश है तो वो किसी भी अदालत में आपका वकालत नहीं कर सकता, ठीक है। और यदि उच्च उच्च न्यायालय का है, मतलब हाई कोर्ट का यदि जज है, तो वो अपने हाई कोर्ट क्षेत्र में नहीं कर सकता है, बाकी वो दूसरे के हाई कोर्ट में कर सकता है, ठीक है, या सर्वोच्च न्यायालय के कोर्ट में कर सकता है, मतलब उससे ऊपर की अदालत में वो वकालत कर सकता है, निचली अदालत में नहीं कर सकता, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। उच्चतम न्यायालय के एक मुख्य न्यायाधीश के अलावा अधिकतम कितने अन्य न्यायाधीश हो सकते हैं? 28, 25, 26, 21।
तो यहाँ पे होगा 25, ठीक है, 25 जो होगा वो सही उत्तर होगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को उनका कार्यकाल समाप्त होने से पहले ही अक्षमता अथवा सिद्ध कदाचार के आधार पर उनके कार्यकाल से किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, संसद के दोनों सदनों की सिफारिशों पर राष्ट्रपति, विशेष बहुसंख्या सहित संसद के दोनों सदन। बताइए। तो यहाँ पे होगा संसद के दोनों सदनों की सिफारिश पर राष्ट्रपति कर सकता है, ठीक है, और कोई नहीं कर सकता, ठीक है। निम्नलिखित का मिलान कीजिए, पांडिचेरी संघ राज्य क्षेत्र और कार्य क्षेत्र उच्चतम न्यायालय कहाँ पे है, ठीक है, मतलब पांडिचेरी का कहाँ पे है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, दमन और दीव। तो इसमें कौन सा ऑप्शन होगा ये आपको देख के बताना है, ठीक है। चार ऑप्शन आपके पास हैं। तो यहाँ पे कौन सा आंसर होगा? तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो फर्स्ट होगा, ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट, मतलब ए का थर्ड। पांडिचेरी का कहाँ है? मद्रास में है। बी का फोर, बी फोर, तो यहाँ पे क्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह का कहाँ पे है? कोलकाता में है। सी का फर्स्ट, लक्षद्वीप का कहाँ है? केरल में। दमन और दीव का कहाँ है? बम्बई में, ठीक है। जिला न्यायाधीशों के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? जिला न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, वित्त विधि मंत्री या राष्ट्रपति? तो यहाँ पे होगा राज्यपाल के द्वारा होती है, ठीक है। यदि जिला स्तर के जो है सत्र न्यायाधीश, ठीक है, तो उनके न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। उच्च न्यायालय का प्रथम न्यायाधीश किसे कार्य, जिसे कार्यकाल पूर्ण होने से पहले पद से हटाने की प्रक्रिया प्रारंभ की गई, वो कौन थे? रामास्वामी, सौमित्र सेन, पी डी दिनकरन या उपरोक्त में से कोई नहीं? तो किसका होगा बताइए? तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो रामास्वामी हो गया, ठीक है। तो पहले पद से हटाने की प्रक्रिया प्रारंभ की गई, ठीक है, तो रामास्वामी है, ठीक है। उच्च न्यायालय की प्रथम न्यायाधीश की बात करना है, ठीक है।
निम्नलिखित में से स्वतंत्र भारत का वह सबसे पहला राज्य कौन सा है जो केवल भाषाई आधार पर बनाया गया, साथ ही इसे भारत का प्रथम राज्य होने का सम्मान भी मिला? तो वो कौन सा राज्य था? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, केरल या पंजाब? तो बताइए कौन सा है? तो यहाँ पे जो होगा वो आंध्र प्रदेश होगा, ठीक है। आंध्र प्रदेश भाषाई आधार पर बनने वाला पहला राज्य है, ठीक है। संघ की विशेषता होती है राष्ट्रीय सरकार प्रांत को कुछ अधिकार प्रदान करती है, सत्ता का बंटवारा विधायिका, कार्यपरिषद और न्यायपालिका के मध्य होता है, विभिन्न स्तर पर स्थापित सरकारों के मध्य शक्तियों का बंटवारा अनिवार्य होता है, उपरोक्त सभी। कौन सा होगा बताइए? तो यहाँ पे जो होगा उपरोक्त सभी, यही आंसर होगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। निम्न में से एक भारत संघ का सह राज्य था और बाद में पूर्ण राज्य बन गया, तो वो कौन सा था? झारखंड, छत्तीसगढ़, अरुणाचल प्रदेश या सिक्किम? तो यहाँ पे सिक्किम जो था पहले, ठीक है, राज्य बना था, उसके बाद पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। पहले सह राज्य था, फिर पूर्ण राज्य का दर्जा बना दिया गया था, ठीक है। संविधान बनने के समय जो क्षेत्र नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के नाम से जाना जाता है वह अब है असम राज्य, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड। तो ये होगा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश। निम्नलिखित में से किसको नए राज्य बनाने का वर्तमान राज्यों की सीमाएं बदलने का अधिकार प्राप्त है? तो किसको प्राप्त है? राष्ट्रपति, संसद, निर्वाचन आयोग, कोई भी नहीं। तो यहाँ पे जो होगा आंसर वो संसद होगा, ठीक है, संसद। निम्नलिखित में से किस मुद्दे पर राज्यपाल राष्ट्रपति को सिफारिश कर सकते हैं? राज्य मंत्रिपरिषद की बर्खास्तगी, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का निष्कासन, राज्य विधानसभा का विघटन, राज्य में संवैधानिक मशीनरी के भंग होने की घोषणा। तो यहाँ पे आपका आंसर कौन सा होगा? Two three four, one two four, one two three, one three four. तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो वन थ्री फोर होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद है? तो विधान परिषद कहाँ पे? केरल, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, असम। तो यहाँ पे महाराष्ट्र में जो है विधान परिषद है, बाकी इन तीनों में नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में से भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संवैधानिक व्यवस्था भंग हो जाने पर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? किसके तहत? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद तीन सौ इकसठ, अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर, अनुच्छेद तीन सौ उन्यासी।
तो ये आज का आखिरी क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जो होगा तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लागू हो सकता है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। यदि ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। Thank you friends for watching my video. जय हिंद, जय भारत।